सुप्व भाद पिरिया दोस्तों, आज हम आपके सामने कक्षा नौवी के पाठ दस में वाक जोकी ललग कवित्री दुवारा लिखा गया है उसके अधार पर एक प्रश्न उत्र हम आपके सामने लेके प्रस्तुत हुए हैं आशा करते हैं कि आपको इससे कुछ सीखने को मिलेगा और आप अपने जीवन में इसे उतारेंगे और अपने जीवन को सरल बनाएंगे हमारा प्रश्न है कि वाक के माध्यम से कवित्री हमें क्या क्या समझाना चाहती है और हमारा उत्र है वाक के माध्यम से कवित्री हमें बहुत कुछ समझाना चाहती है और हमें इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है हमें भक्ति करते हुए अपना कर्म भी करना चाहिए ना कि कर्म को त्याकर भक्ति का रास्ता अपनाना चाहिए इससे हमें एहंकार आ जाता है और हम अपने पत से भटक जाते हैं एहंकार आ जाता है तो एहंकार नाश का कारण होता है इसलिए हमें कभी भी जिंदकी में किसी भी सिच्वेशन में एहंकार नहीं करना चाहिए और एहंकार के कारण भगवान भी हमें अपनाने से इंकार कर देते हैं हम धर्ती पर कर्म करने के लिए ही आते हैं कर्म ही अपना पहला धर्म है और कर्म के दो भाग हैं पाप और पुन्य हमें अपने जिन्दकी में पुन्य कमाने की कोशिश करने चाहिए अर्थात हमें अपनी जिंदकी में अच्छे अच्छे कर्म करने चाहिए जिनकी एक नाव की तरह होती है जिसे हम कच्छे धागे रूपी सासों से खीचते हैं अर्थात अपना जीवन व्यतित करते हैं जब मनुश्य धर्ती पर जनम लेता है तो उसका मन पवित्र होता है उसे मो माया का कोई ग्यान नहीं होता उसे किसी भी चीज का लोब नहीं होता परम्तु जब वह धीरे धीरे बड़ा होता है वह लोब ही होता चला जाता है अर्थात वह लोब करने लग जाता है उसके मन में नकारात्मक विचाराने लग जाते हैं वह मो माया में ऐसा फस जाता है कि इससे निकलना मुश्किल होता चला जाता है उसने जो सोचकर इस धर्ती पर जनम लिया था वह उसे पूरा ही नहीं कर पाता अर्थात अच्छे कर्म पुन्य नहीं कर पाता और जब वह मृत्यों के निकट आ जाता है वह हिसाब लगाता है कि उसने जिन्दकी में क्या अच्छे कर्म किये कि भगवान उसे जनम मरण के बंधनों से मुक्ट कर दे यानि कि मोक्ष दे दे अर्थात उसको कभी धर्ती पर आना ही ना पड़े अपने पापों को भुगतने के लिए हमें अपना जीवन हम अपना जीवन तेरा मेरा करते वे निकाल देते हैं और जीवन का एक एक पल यूँ ही निकल जाता है और मृत्यों निकट आ जाती है और इसी परकार हम बार बार इस धर्ती पर जनम लेते हैं क्योंकि हमसे कहीं ना कहीं पाप होई जाते हैं जाने में या फिर अझाने में हमसे पाप होई जाते हैं भगवान कण कण में बसता है, हमें इससे ढूनने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इसकी नजर पत्ते पत्ते पर है, अर्थात इसकी नजर हम सब पर हैं, अगर हम ग्यानी है तो स्वैम को ही जान ले, परमतु ग्यान देने वाले अब वह गुरू नहीं है, जो हमें परमात्मा से मिला सकी, अब हमें शिक्षक मिल चुके हैं, जो हमें शिक्षा देकर जिन्दकी में सफल बनाते हैं, ग्यान और शिक्षा में बहुत अंतर है, कैसे अंतर है? शिक्षा से हमें लक्षे में सफल हो सकते हैं, लक्षे को पा सकते हैं, परमतु ग्यान से हमने, परमतु जो हम ग्यान लेते हैं, जो हम ग्यान प्राप्त करते हैं, उस ग्यान से हम अपने आपको जान कर, पहचान कर, अपनी जिन्दकी सफल और सरल बना सकते हैं, हम अपनी जिन्दकी में संतुष्ट रह सकते हैं ग्यान से ग्यान प्राप्त करने से और जीवन की और जीवन मरन के बंधनों से मुक्थ हो सकते हैं अर्थात जीवन मरन के बंधनों से मुक्ष हो सकते हैं इसका अर्थ है कि मौक्ष प्राप्त करना और परमात्मा को पा सकते हैं जो कि हर इंसान का एक मुक्ष उधेश्य होता है परमतु वह धर्थी पर आकर मौ माया में ऐसा फज जाता है और उससी उधेश्य कुड़ा भूल जाता है वह असली उधेश्य को भूल जाता है क्योंकि वह और उधेश्यों में लग जाता है जैसे कि जब हम जिन्दे की लेते हैं जिन्द की जीरे होते हैं तो उसके अंदर बहुत सारे काम आते हैं कि पढ़ाई, लिखाई, नौकरी, जोब, सर्विस या फिर कोई बड़ा बिजनस इस चाइब के हमें बहुत सारे उधेश्य बन जाते हैं लेकिन कभी मत भूलिये कि हम इस धर्ती पर क्यों आते हैं हम इस धर्ती पर अच्छे कर्म करने के लिए आते हैं ताकि हम अच्छे कर्म करें और इन जीवन मरन के बंधनों से मुक्त हो जाएं याद रखिए कि इनसान का जीवन सबसे श्रेश्ट श्रेणियों में आता है इनसान का जीवन सबसे श्रेणियों में इसलिए आता है क्योंकि इनसान के पास जिमाख होता है उसे अच्छे बुरे का अच्छे से परक होती है और इसलिए इनसान की जीवनी में जो आता है उसे उसके पास बहुत अच्छा मुका होता है कि वो मौक्ष प्राप्ट कर ले लेकिन वो फिर से मौवाया में फस जाता है और इस उदेश्य को वह फूल जाता है आंसर पर आते हैं उत्तर पर आते हैं इस वाक से कवितरी हमें बहुत कुछ समझाना चाहती है और हमें इसे पढ़कर खुदी अंदाजा लगा सकते हैं कि हमें इसे बहुत कुछ अपने आप से ही समझा जाता है तब हम इसको पढ़ते हैं कविता को तो ये था हमारा इसका आंसर अगर आपको इससे कुछ अच्छा सीखने को या फिर जानने को मिलता है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करे शेयर करे ताकि सब को यह अनोखी बात समझ में आ जाए और सब का जीवन सरल बन जाए धन्यवाद